आज की grand rp की वीडियो में हम देखने वाले टेन मोर यूजफुल टिप्स जो आपको पता होनी चाहिए एंड इससे grand rp खेलना काफी आसान हो जाएगा। हो सकता है कुछ लोगों की टिप्स ऑलरेडी पता हो बट कुछ को मे बी ना भी पता हो। सो वीडियो को एंड तक देखना एंड आपने अभी तक grand rp खेलना शुरू नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दी लिंक पे क्लिक करो, जिस सर्वर पे खेलना चाहते हो सेलेक्ट करो, अकाउंट फ्री में रजिस्टर करो एंड लॉन्चर डाउनलोड कर लो, जिसके बाद आप खेलने आ सकते हो। सबसे पहला है भाई ऑटोमेटिक ऑथराइजेशन एंड इससे आपका ना हर बार लॉग इन करते वक्त पासवर्ड डालने की झंझट खत्म हो जाएगी। बस एम प्रेस करो, देन सेटिंग्स में जाओ एंड वहां परफॉर्मेंस में ऑटोमेटिक ऑथराइजेशन का ऑप्शन आ जाएगा। बेसिकली अगर आप हर बार ईमेल एंड पासवर्ड डाल के लॉगिन करते हो तो इसको ऑन करने के बाद जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आप डायरेक्टली लॉगिन हो जाओगे। इससे आपका टाइम बचेगा, स्पेशली जब आपको बहुत बार रिलॉग करना पड़े। फॉर एग्जाम्पल क्लैंस के टाइम अगर आपके पास एस के पास वाला बंकर है तो आप जल्दी से ना रिलॉग करके वापस आ सकते हो फाइट करने। देन भाई मेरे को समझ नहीं आता लोग ऑक्शन के पीछे क्यों इतने पागल रहते हैं, बिकॉज सिंपल सी बात समझो, ऑक्शन का रिजल्ट ना सर्वर टाइम के ट्वेंटी थर्टी पे अनाउंस होता है, उस टाइम इंडिया के रात के एक दो बज रहे होते हैं। सो उससे पहले आप कितनी जल्दी बेट लगा लो कोई फायदा नहीं है, बिकॉज जो सबसे आखिर में बेट लगाएगा वही जीतेगा। एंड इसलिए मेरे समझ नहीं आता भाई कि लोग पूरे दिन क्यों बेट लगाते रहते हैं। फालतू में घर, बिजनेस एंड आइटम्स का प्राइस इतना हाई पहुंच जाता है। एंड अगर कोई ऐसा घर हो जिसपे आपको पता हो कि भाई बेट नहीं लगेगी तो फायदा है, अदरवाइज कोई फायदा नहीं है। देन भाई एक कड़वा सच बताऊं, जो भी आप बिगनर जॉब्स कर रहे हो ना या फिर ऑफिस टास्क कर रहे हो, उससे आप दस बीस मिलियन डॉलर नहीं कमाने वाले। असली पैसा आप यहाँ पे रीसेलिंग से ही कमाओगे, मतलब किसी आइटम को सस्ते पे खरीद के महंगे पे बेचना। कुछ लोग सीड्स की रीसेलिंग करते हैं, कोई बैटरीज की, कोई आरपी टिकट्स, तो कोई रिसोर्स फ्यूल। बट मैं बता दूं कि भाई इसके लिए ना नॉलेज होनी चाहिए, मार्केट की समझ होनी चाहिए एंड रिस्क हमेशा रहता है। जैसे जो लोग लेवल फोर के बैकपैक की रीसेलिंग करते होंगे वो तो भाई बर्बाद हो गए होंगे क्योंकि उसके प्राइसेस आधे रह गए हैं सर्वर पे। ये पहले ढाई से तीन मिलियन में बिकता था एंड अब न्यू अपडेट के बाद तो सिर्फ एक मिलियन का रह गया है, बल्कि उसमें भी बिकना मुश्किल हो रहा है। इसलिए भाई रिस्क रहता है, लेकिन हाँ जो लोग इस गेम को समझ गए हैं वो कमाते हैं भाई अंधा पैसा, पचास मिलियन, सौ मिलियन। इसके लिए लोग पेट्स एंड इवन क्लोथ्स की भी रीसेलिंग करते हैं। बट ये एडवांस गेम है। मैंने एक अल्टीमेट गाइड बनाई थी जहां बिगनर टू एडवांस पूरा एक्सप्लेन किया था, वो देखना जरूर। नेक्स्ट स्टेप देने के लिए ना शायद grand rp वाले गुस्सा हो जाएंगे, बट आप में से बहुत लोग लो एंड पीसी पे खेलते हो, इसलिए भाई मैं आपका दर्द समझ सकता हूँ। तो अपना grand rp के लॉन्चर से खेलने की जगह रेज एमपी के लॉन्चर से खेलो। रेज एमपी की वेबसाइट से ना डाउनलोड कर लो इस लॉन्चर को एंड इंस्टॉल कर लो। देन वहां पर ग्रैंड ई एन सर्च कर लो एंड सर्वर को ऐड टू फेवरेट्स कर लो। सो नेक्स्ट टाइम से आप बस यहीं से खेल सकते हो। इससे आपको पांच दस एफ पी एस ज्यादा मिल जाते हैं। अब वैसे grand rp के लॉन्चर के अपने फायदे हैं, लाइक आप उससे गेम फाइल्स को वेरीफाई कर सकते हो, सर्वर्स बिल्कुल सामने दिख जाते हैं, बट रेज एमपी भी अच्छा है। देन भाई ये फीचर या तो लोग भूल चुके हैं या फिर उनको पता ही नहीं है, क्योंकि मैं देखता हूँ कोई इसे यूज नहीं करता। सो बेसिकली आप कार्स में ऑटो पायलट भी ऑन कर सकते हो, ये सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में होता है अगर आपके पास है वो। देन मैप पे ना कोई भी लोकेशन मार्क करो, गाड़ी के इंजन स्टार्ट करो एंड एफ सेवन प्रेस कर दो। इससे आपकी गाड़ी ना आपको ऑटोमेटिकली चलाकर उस जगह पर ले जाएगी। हाँ स्लो चलती है बिकॉज सिटी के रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं एंड मे बी रास्ते में कहीं अटक जाए, बट स्टिल अच्छा फीचर अगर आपको ड्राइव करने का मन नहीं कर रहा। देन ये वाली ट्रिक तो भाई मेरे को खुद गेम खेलने के दो साल बाद पता चली, बेसिकली जब भी कोई लोकेशन आपके मैप पे ऑटोमेटिकली मार्क होती है, लाइक आपके बिजनेस की लोकेशन या घर की लोकेशन, तो वो तब तक नहीं हटेगी जब तक आप वहां चले ना जाओ। बट उसका एक जुगाड़ है, के प्रेस करके फोन खोलो, जीपीएस में जाओ एंड वहां सबसे नीचे टर्न ऑफ नेविगेटर का ऑप्शन आता है, उस पर क्लिक कर दो एंड लोकेशन हट जाएगी। ये मेरे लिए बहुत अच्छा था बिकॉज अक्सर मैप पे ऐसे दो तीन मार्क्स लग जाते थे जो मेरे को कंफ्यूज करते थे, बट अब ऐसा नहीं होगा। देन भाई आपकी इन्वेंट्री ओपन करोगे ना तो कुछ आइटम्स पे अलग से मार्क लगे होते हैं। अब इसका एक मीनिंग होता है, जैसे कुछ आइटम्स पे ऐसे मार्क होते हैं, इसका मतलब ये है कि भाई आइटम नॉन ट्रांसफरेबल है, आप इसे किसी को दे नहीं सकते हो, सामने वाला यूज़ नहीं कर सकता इसे, सिर्फ आप ही इसे यूज़ कर सकते हो। मे बी आपने इसे जीसी से खरीदा होगा या फिर क्रेट से मिली होगी। देन ये एक दूसरा मार्क होता है इलीगल आइटम्स का एंड ये सभी इलीगल आइटम्स पर मिलेगा। इसका मतलब है कि भाई इन आइटम्स के लिए पुलिस आपको पकड़ सकती है। बाकी भाई कुछ कुछ आइटम्स पे ऐसा भी एक मार्क मिल जाता है और इसका मतलब ये होता है कि भाई इन आइटम्स को आप कुछ क्रिएट करने के लिए यूज़ कर सकते हो या फिर क्राफ्टिंग में यूज़ कर सकते हो। देन आपको कुछ जगह ना रोड्स पे ऐसे स्पाइक्स मिल सकते हैं एंड ये आपकी गाड़ी का टायर पंचर कर सकते हैं, जिसके बाद आप चला नहीं पाओगे और रिपेयर करना पड़ेगा। बिकॉज पंक्चर्ड गाड़ी चलाते हो तो भाई वो यूबी यानी कि अनरियलिस्टिक बिहेवियर में आता है। सो आप समझ लो कि भाई ये स्पाइक्स ना डायरेक्शनल स्पाइक्स हैं, ये आपकी गाड़ी की टायर्स तभी पंक्चर करेंगे अगर आप रॉन्ग डायरेक्शन में जा रहे होगे, बट अगर आप सही डायरेक्शन में जा रहे हो रोड के सिंबल्स के अकॉर्डिंग तो कुछ भी नहीं होगा। देन भाई अगर आपको नहीं पता तो सर्वर पे बेक करने का भी फीचर है, बस ट्वेंटी फोर सेवन स्टोर से आप एक कार्डबोर्ड एंड पेन खरीद लो, सौ डॉलर का आता है। देन किसी ऐसी जगह चले जाओ जहां पर बहुत सारे लोग आते हो, फिर इन्वेंट्री से ऐसा यूज करो, कोई भी इंटरेस्टिंग सा मैसेज लिख दो, अगर मैसेज अच्छा होगा भाई तभी लोग डोनेट करेंगे। देन उसके बाद बस आप बैठ चुके हो एंड लोग आपको कुछ ना कुछ दे सकते हैं, बट याद रखना कि भाई ऐसा करते टाइम ना आप स्लीप में चले जाओगे। एंड हाँ, एक कार्डबोर्ड सिर्फ एक ही बार यूज होता है, जिसके बाद आपको इसे वापस खरीदना पड़ेगा। बाकी भाई लास्ट टिप तो बिल्कुल सिंपल है बट जरूरी है, कभी गैस स्टेशन जाओ ना तो पेट्रोल भरा के वहां से निकल लो, ज्यादा देर मत रुकना, बिकॉज अक्सर कोई गाड़ी स्पीड में आ रही होगी ना तो गैस स्टेशन से टकराएगी एंड वहां पे ब्लास्ट हो जाएगा बहुत बड़ा, जिसमें सभी मरेंगे। सो बस यार यही थी वो टेन टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपको फॉलो करनी चाहिए इन grand rp. ऐसी कुछ और टिप्स आपको लेफ्ट वाली वीडियो में मिल जाएंगी और grand rp कैसे खेलना शुरू करें उसके लिए राइट वीडियो जरूर देखना। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलूंगा मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।